Hello friends, Divine Lights Association team के लॉजिकल रीजनिंग सेगमेंट में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आप सभी की प्रतिक्रियाओं या फीडबैक्स के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। ये वैल्यूएबल फीडबैक्स आप हमें देते हैं अपनी डिवाइन आर्ट ऑफ लिसनिंग को यूज़ करके। हम इस डिवाइन आर्ट को शत शत नमन करते हैं और प्रणाम करते हैं, और वो भी हाथ जोड़ करके। और हम आपसे ये कहते हैं कि अगर आपके ऊंचे मुकाम के लिए पूरी डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम का कंट्रीब्यूशन, छोटा सा छोटा कंट्रीब्यूशन काम आ सके तो हम अपने आप को बहुत ही सौभाग्यशाली समझेंगे। हमारी वाणी और यूट्यूब के सभी श्रोता तथा ऐसे लोग जो हमें अलग-अलग माध्यमों से सुन रहे हैं, सभी को हम धन्यवाद देते हैं। इसके अलावा टॉम और स्काइला, जिन्होंने अपने लेखन के माध्यम से हमें ये बताया है कि आपका प्रयास बहुत सराहनीय है, हम उन्हें दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। चलिए शुरू करते हैं सेगमेंट को। टॉपिक है हमारा कोडिंग डिकोडिंग का। दोस्तों, कल भी हमने कोडिंग डिकोडिंग पे वीडियो दिया था, लेकिन आप में से बहुत कोई ये गेस कर पा रहा है शायद कि आपके पास नया पैटर्न आया होगा कोडिंग डिकोडिंग का, इसलिए आप आज भी वही वीडियो दे रहे हैं। बिल्कुल ठीक गेस है आपका, नया पैटर्न है, इसलिए हमें ये वीडियो देना पड़ रहा है। चलिए पहले हम पैटर्न समझ लेते हैं क्या है। पहले हम लास्ट पार्ट समझते हैं। दो पार्ट में कोडिंग का प्रोसेस है। लास्ट पार्ट पहले समझिए क्योंकि सिंपल है ये, ठीक है। मान लीजिए कोई भी वर्ड है, उसके लास्ट लेटर को लीजिए और उसका अपोजिट लिख लीजिए, ठीक है। उल्टा लेटर होगा जो, वही लिख दीजिए। सबसे पहले हमें ये लगता है कि आपको अपोजिट बता देने चाहिए सारे लेटर्स के। ए का उल्टा होगा जेड, बी का उल्टा वाई, सी का उल्टा एक्स, डी का उल्टा डब्ल्यू, ई का उल्टा वी, एफ का उल्टा यू, जी का उल्टा टी, एच का उल्टा एस, आई का उल्टा आर, जे का उल्टा क्यू, के का उल्टा पी, एल का उल्टा ओ, एम का उल्टा एन। ठीक है, समझ गए। कोई भी वर्ड लेटर दिया है, वर्ड दिया है, जैसे बाय, बी वाई, अब इसका उल्टा लेटर कौन सा होगा? वाई का बी होगा, ठीक है। तो ये कोड हो गया। मान लो दिया है हेन, एच ई एन, एक शब्द है। अब हेन में क्या होगा लास्ट का कोड? एम। क्यों? क्योंकि ये एन का उल्टा है, ठीक। मान लो hello, H E L L O, hello. अब बताइए क्योंकि ओ का उल्टा एल है इसलिए एल होगा ये लास्ट कोड। ठीक, मान लो दिया है trump, T R U M P, आप बताइए लास्ट लेटर कौन सा है? वेरी गुड, पी। पी का उल्टा क्या होगा? के, तो लास्ट कोड क्या होगा? के होगा। ठीक है, ये पार्ट समझ में आ गया आपको। पहले आपको वर्ड देखना है, उसके बाद लास्ट लेटर देखना है और लास्ट लेटर का अपोजिट आपको निकाल देना है। ठीक है, लास्ट लेटर का अपोजिट हो गया आपका लास्ट कोड। ठीक है, अब चलिए अब हम फर्स्ट पार्ट समझते हैं। फर्स्ट पार्ट में आपको टू वे प्रोसेस करना होगा। पहला प्रोसेस कि वर्ड को देखिए कितने लेटर्स का है। जैसे मान लो lock, L O C K lock, ठीक है, ये कितने अक्षरों का शब्द है? चार अक्षरों का। ठीक है, तो ये चार जो है ना उसको दो से भाग दे दीजिए, फोर डिवाइडेड बाय टू, चार भाग दो कितना हुआ? दो हुआ, है ना, टू होगा, दो दूने चार होता है तो दो होगा। ठीक है, तो कोड क्या हो गया इस तरह से लॉक का टू पी। ठीक, समझ गए। अब मान लो must, M U S T, must, बताइए कोड क्या होगा? Very good, T two G, two G code होगा। क्यों? चार अक्षरों का शब्द है ये, तो भैया चार को दो से डिवाइड किया तो दो हुआ और टी का उल्टा जी, तो टू जी हो गया। बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं आप। मान लो आपको हम दे रहे हैं enter, E N T E R, enter, बताइए। Very good, two point five I. क्यों टू पॉइंट फाइव क्यों हुआ? E N T E R. अब बताइए कितने लेटर्स का शब्द है ये? पांच लेटर्स का। अब पांच को दो से डिवाइड करो तो कितना होगा? दो दूने चार होता है, तो दो बार ही लगा, ठीक है, और एक शेष बच गया इसलिए यहाँ पे दशमलव लगाया, पॉइंट लगाया, ठीक है। अब एक शेष बच गया तो एक तो डिवाइड हो नहीं सकता इसलिए जीरो लगाया, तो दस हो गया। दस कितनी बार डिवाइड हो गया? पांच बार डिवाइड हो गया दो से, है ना, तो इसलिए टू पॉइंट फाइव हो गया। तो टू पॉइंट फाइव आई, एंटर का कोड। आई क्यों? क्योंकि लास्ट में आर है इसलिए यहाँ आई हो गया। ठीक है, चलिए एक वर्ड है Train, T R A I N, बताइए code. Very good, 2.5 M, बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप। चलिए एक और वर्ड है internet, I N T E R N E T, internet. अब बताइए। Very good, four G, four G, four G network ना समझ लेना आप लोग। फोर जी क्यों हुए? एट लेटर्स का वर्ड है, आठ अक्षरों का शब्द है ये, तो आठ को दो से भाग दो, चार बार लगा, ठीक है, इसलिए यहाँ पे फोर हो गया, चार हो गया, और टी का जो अपोजिट लेटर है वो जी हो गया, इसलिए फोर जी हो गया, ठीक है। Transport, T R A N S P O R T, transport. अब बताइए, T R A N S P O R T, बताइए, कठिन नहीं है। Very good, come on, very good, 4.5 G. क्यों? क्योंकि नौ अक्षरों का शब्द है ये, तो भाई अगर नाइन को टू से डिवाइड करते हैं तो फोर होगा, एक शेष बच जाएगा, इसलिए पॉइंट लगा दिया यहाँ पे। इसके बाद हमने क्या किया, दस से डिवाइड किया, दो को पाँच हो गया, तो फोर पॉइंट फाइव और जी, ठीक है, वेरी गुड। समझ गए आप लोग? पजल शुरू किया जाए। चलिए, यहाँ लिखा हुआ है study the following information carefully and answer the questions given below. यार कितना भला मानुस है, सबका ध्यान रखता है। देखो जहाँ और एग्जामिनर्स ये कह देते हैं study the following information and answer the questions given below, लेकिन ये कह रहा है केयरफुली पढ़ना, ऐसा मत करना कि अपना दिमाग को एग्जामिनर के हिसाब से ही घुमा देना, ठीक है। तो भाई इनको शुक्रिया कह दें हाथ जोड़ करके, है ना। नाउ अब देखो लिखा हुआ है in a certain code language divorce your past can be coded as 3.5 V, 2G, 2I, break up with future can be coded as 2.5 P, 3V, One K two S marry the present can be coded as 3.5 G 1.5 V 2.5 B. Now अब क्वेश्चन है, question number one, what is the code for unhealthy? U N H E A L T H Y, U N H E A L T H Y. Unhealthy का कोड क्या होगा? वेरी गुड, 4.5 बी, बिल्कुल ठीक। क्यों? नौ अक्षरों का शब्द है ये, इसलिए 4.5 होगा, क्योंकि दो को नहीं, नौ को दो से भाग देंगे तो क्या होगा, चार, उसमें पॉइंट लगाना पड़ेगा, शेष एक बच गया, इसलिए दस से भाग दिए तो पाँच हो गया, ठीक। तो 4.5, और चूंकि y है, y का उल्टा लेटर b होगा, इसलिए 4.5 बी होगा अनहेल्दी का कोड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, 4O can be the code for umbrella, cast, try या फिजिकल। आंसर है फिजिकल। क्यों फिजिकल है? P H Y S I C A L, कितने अक्षर का शब्द है ये? आठ अक्षरों का शब्द है ये। तो अब बताइए, आठ को दो से डिवाइड किया कितना हुआ? चार हुआ, ठीक, तो फोर हो गया। और एल लास्ट लेटर है, उसका अपोजिट क्या होगा? ओ हो गया, इसलिए four O is a code of physical, ठीक है। Next question, what is the code for arrangement? A R R A N G E M E N T. बताओ कितने लेटर्स का वर्ड है? वेरी गुड, ग्यारह अक्षरों का। तो बताइए, वेरी गुड, 5.5 जी, बिल्कुल ठीक बोला आपने। ग्यारह अक्षर का है ये शब्द, तो भाई दो को, ग्यारह को दो से डिवाइड किया तो दस, ये पांच तो आया, लेकिन एक शेष बच गया। अब एक शेष बच गया तो जीरो लगा के हमने डिवाइड किया दस को, फिर पांच आया, फिर इसलिए ये हो गया 5.5। अब चूंकि ये लास्ट में क्या आ रहा था? अरेंजमेंट, टी आ रहा था लास्ट में, इसलिए जो टी का उल्टा क्या होगा? लेटर जी होगा, इसलिए यहाँ आंसर हो गया 5.5 जी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, what is the code for difference? D I F F E R E N C E, D I F F E R E N C E, D I F F E R E N C E. बताओ कितने लेटर्स का वर्ड है, कितने अक्षरों का शब्द है ये? वेरी गुड, 10 अक्षरों का। बताइए क्या होगा? वेरी गुड, फाइव वी। क्यों? क्योंकि ये 10 अक्षरों का शब्द है, तो 10 को 2 से डिवाइड किया तो 5 होगा, 5 होगा, और लास्ट में ई है, ई का उल्टा वी, इसलिए फाइव वी कोड होगा। वेरी गुड। लास्ट है, according to the following pattern what is the correct code for must? M U S T, must. बताइए। वेरी गुड, टू जी, बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं। एक बता, एक क्वेश्चन और हम कर देते हैं। एक क्वेश्चन है, according to the following pattern what is the correct code for people? P E O P L E. According to the following pattern what is the correct code for people? P E O P L E. अब बताइए आप कितने अक्षरों का शब्द है ये? 6। अब 6 को 2 से डिवाइड कीजिए, 3, बिल्कुल ठीक, थ्री वी। थ्री वी क्यों होगा? क्योंकि 6 अक्षर का व-, शब्द है ये, तो 6 को 2 से जब हम डिवाइड करते हैं तो ये 3 आ जाता है, है ना? P E O P L E, और इसमें जो है लास्ट लेटर है ई, और ई का उल्टा हो जाएगा वी, इसलिए कोड हो जाएगा हमारा थ्री वी। ठीक है, तो दोस्तों इसी आखिरी सवाल और आखिरी जवाब के साथ हम ये सेगमेंट यहीं पर ख़त्म करते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, हम आपसे एक रिक्वेस्ट ज़रूर करेंगे, वो ये कि आप सभी लोग इस सेगमेंट को दिल खोल करके एंजॉय कीजिए और साथ ही इसे उन लोगों तक ज़रूर से ज़रूर पहुंचाने की पूरी कोशिश कीजिएगा। My most dearest of the dearest friends, जो लोग इंटरनेट फैसिलिटी का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, है ना। तो इसी छोटे से रिक्वेस्ट के साथ हम आप सभी के ढेर सारे प्यार, जुनून, जज्बात और कड़ी मेहनत के साथ साथ आप सभी की उस कोशिश को भी दिल से सलाम करना चाहेंगे जिसकी बदौलत ना सिर्फ आप सभी नई नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं, बल्कि साथ ही आप सभी हर क्षेत्र में अपनी योग्यता का परचम लहरा पाने में भी भली भांति सक्षम है। तो दोस्तों, इसी बात के साथ और इसी गर्व की भावना को अपने मन में संजोए हुए एक बार फिर पूरी डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम की ओर से हम आप सभी को कहना चाहेंगे, दिल से प्यार भरा नमस्कार।